काउ बेल्ट है काउ बेल्ट का समर्थने जो काउ बेल्ट जिससे खा जाता है उसको इस तरह से सदन में उल्लखित करना किस क्षेत्र की आप बात कर रहे हैं हर्याना में हम हर्याना में जीते हैं हमने करनाटक में समर्थन प्राप्त किया है और यह ठीक है कि केरल में और तामि संगठन है अश्यम बंगाल में भी हमें दस पर चाहते थोड़ा कम वोट मिला हुआ है अगर आप वोट की बात करते हैं तो फिर दस पर संट पर दस पर संट वोट की बात करिए इस सदन में एक एक व्यक्ति की पार्टियां एक एक व्यक्ति की पार्टि और वो हमारे साथ हमारे खिलाब जंगट करके और हमें हटाने का प्रयास करने का पूरा दिकार है बगर है वो एक एक व्यक्ति की पार्टि एक लाचलो रहे और चलो एक लाघ क्षेटर से और दिल्ली में आकर हो जाओ इकटे रहे किस लिए इकटे हो जाओ देश के भले के लिए वागट है हम भी अपने घंक से देश की सेवा कर रहे हैं और अगर हम देश वक्त न होते और अगर हम निस्तवार्ट भाव से राजनीत में अपना इस्थान बनाने का प्रयास न करते और हमारे इन प्रयासों के पीसे 40 साल की साधना है यह कोई आकस्मिक जनादेश नहीं है यह कोई चमचकार नहीं हुआ है हमने मैनत कि हम लोगों में गए हैं हमने संगर्ष किया है पार्टी 355 दिन चलने वाली पार्टी है यह कोई चुनाव में कुकर मुक्चे की तरह से खड़ी होने वाली पार्टी और आज हमें आज हमें अकारन कटगरे में खड़ा किया जा रहा है क्योंकि हम थोड़ी से थोड़ी ज्यादा सीटे नहीं लेशे के हमान के हमारी कमजोरी है हमें बहुमत में लग चाहिए राश्टर पती ने हमें आउसर दिया हमने उसका लाब उठाने की कोशिश किया हमें सपलता नहीं विली वो अलग बात है लेकिन हम फिर भी सधन में सबसे बड़े विरोधी दल के रूप में बैठेंगे और आपको हमारा सयोग लेकर सदन चलाना पड़ेगा इस पार खुमत भुली है मगर सदन चलाने में और ठीक तरह से चलाने में हम आपको पूरा सहयोग देंगे या आपको आश्वासन देना चाहते हैं मगर सरकार आप कैसी बनाएंगे, वो सरकार किस कारिकम पर बनेगी, वो सरकार कैसी चलेगी, मैं नहीं जाना लेकिन जहां तक जलितों का सवाल है, शिडूल कास के टोटल मेंबर से 77 और उनमें से 29 मेंबर्स बीजेपी के पिने गएगे CPIM, CPIM के 5 मेंबर है, CPI 1 मेंबर है, Congress 15 मेंबर है, जनतादर 7 मेंबर है और सबसे जादा हमारे मेंबर है हमारा जनाधार नहीं है, हमें लोगों का व्यापक समर्चन प्राप्त नहीं है अगर आप हमें, हमें, हमारे, हमें छोड़कर सत्ता बनाःना चाहते हैं और समझते हैं कि वो सरकार ठिकाओ होगी मुझे तो उसके ठिकने के लक्षन नहीं दिकाई़ दे पहले तो उसका जन्म लेना कठे ने, जन्म लेने के बाद जीवित रेना कठे ने और ये सरकार अंतर विरोधों में घिरी हुई देश का कितना लाप कर सकेगी ये प्रश्ण वाचत चिन्न है हर बात के लिए आपको कॉंग्रिस के पास दोड़ना पड़ेगा और जब आप उन पर निर्बर हो जाएंगे अभी तो मैं नहीं जानता है पहले पहले चर्चा हुई कि कुछ शर्टे लगाई जा रहे हैं फिर चर्चा हुई कि कॉडिनेट कॉडिनेटिंग कमेटी बनाना पड़ेगी फ्लोर पर भी हम लोग कॉडिनेशन करते हैं उसके बिला तो सदर नहीं चलता है आप सारा देश चलाना चाहते हैं बड़ी अच्छी बात है हमारी शुमकाम नायाथ के साथ हैं हम अपने देश के देश की सेवा के कारी में जुटे रहेंगे हम संच्छाबल के सामने सर चुकाते हैं और आपको विश्वास दिलाते हैं कि जो कारी हमें अपने हाथ में लिया है वो जब तक राष्टी उज्जेश पूरा नहीं कर लेगे तब तक बिश्राम से नहीं बैठेंगे तब तक आराम से नहीं बैठेंगे मैं अपना त्याक पत्र राश्चपती महुदय को देने जा रहा हूँ